आप सबका Super Concept Classes में स्वागत है। और JAC board class 8, 9 और 11 के स्टूडेंट्स के लिए रिजल्ट को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है, जिस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो आप लोग वीडियो पर कंप्लीट बने रहें और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। जैसे आप लोग देख सकते हैं पेपर में साफ साफ दिया गया है कि आप लोगों का जो रिजल्ट है, रिजल्ट आने में अभी भी थोड़ा सा लेट हो सकता है। रिजल्ट में देरी, 31 जुलाई तक जांची जानी थी कॉपियां, 10,000 उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन बाकी, यानी कि अभी भी 10,000 कॉपी का चेकिंग नहीं हुआ है, इसलिए आप लोगों का जो रिजल्ट है, रिजल्ट आने में लेट हो सकता है। हो बांग्ला और उड़िया की कॉपियों जांचने के लिए ढूंढे, नहीं मिल रहे शिक्षक, ग्यारहवीं बोर्ड का मूल्यांकन रुका। देखिए मतलब क्लास इलेवेंथ में ऐसे बहुत सारे सब्जेक्ट है जिन कॉपियों का चेकिंग नहीं हुआ है। इसका जो मेन रीजन है, अभी तक टीचर ही नहीं मिल पाया है। इसी के चलते आप लोगों का जो रिजल्ट है, रिजल्ट आने में लेट हो सकता है। और यहाँ पर अभी जो कंप्लीट अपडेट दिया गया है इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन इससे पहले जैसे कि आप सभी को पता होगा कि अभी तक हमारा जो न्यू सिलेबस है और जो एग्जाम का जो पैटर्न है अभी तक जारी नहीं हुआ है कि किस प्रकार से हमारा पैटर्न होने वाला है और किस प्रकार से हमारा सिलेबस होने वाला है। अगर आप लोग चाहते हैं कि सर हमारा जो मतलब एक्चुअल में जो पुराना वाला जो सिलेबस था, जो टर्म वन और टर्म टू के लिए था, अगर आप चाहते हैं तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। अगर आप लोगों का रिक्वायरमेंट होगा तो जो पिछला साल वाला जो हमारा सिलेबस है उसी को मैं आपको अच्छे तरीके से बताऊंगा। देखिए अभी मान के चलिए कि आपका जो पिछला वाला जो पैटर्न था, पिछला वाला जो सिलेबस था, उसी के आधार पर होने वाला है। हो सके थोड़ा बहुत संशोधन, थोड़ा बहुत ऐड हो सकता है। मतलब देखिए रिड्यूस्ड तो नहीं होगा इस साल, क्योंकि इस साल तो कोरोना वायरस है ही नहीं, तो आप लोगों का रिड्यूस्ड नहीं होगा, आप लोगों को हर एक चीज़ पढ़ना पड़ेगा। लेकिन अगर आप लोग चाहते हैं तो जो पुराना वाला सिलेबस है उसी के आधार से मैं आप लोगों को बता दूंगा, समझा दूंगा कि आप लोगों को क्या करना है, क्या नहीं करना है, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है। देखिए ऑफिशियल तो नहीं होगा, लेकिन अनऑफिशियल मैं आप लोगों को बता सकता हूं। अगर आप लोगों का रिक्वायरमेंट होता है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर जो कंप्लीट अपडेट जो दिया गया है, कंप्लीट अपडेट में क्या बोला जा रहा है। आप लोग भी देख सकते हैं यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि झारखंड अधिविद्य परिषद यानी कि जैक की ओर से आयोजित ग्यारहवीं बोर्ड परीक्षा की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कार्य शिक्षकों की कमी की वजह से अटक गया है। मतलब यहाँ पर देखिए टीचर नहीं होने के कारण अभी जो कॉपी का जो चेकिंग हो रहा था इसको रोक दिया गया है। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार मूल्यांकन के लिए तय सीमा बीत जाने के बाद भी आधी उत्तर पुस्तिकाएं भी नहीं जांची जा सकी है। देखिए अगर एक्चुअल में अगर आप लोग देखेंगे तो क्लास एट का जो कॉपी का चेकिंग है कंप्लीट पूरा हो चुका है, नाइन वाला भी पूरा हो चुका है, बस यहाँ पर हमारा इलेवन वाला बाकी है। इलेवन वाला का कॉपी का चेकिंग पूरा पूरी नहीं हुआ है, टीचर के कमी के कारण भी मतलब नहीं हो रहा है और थोड़ा बहुत लापरवाही भी है jac board का, आप लोग भी जानते होंगे। तो देखिए जब तक हर एक का नहीं हो जाएगा तब तक आप लोगों का रिजल्ट नहीं आएगा। फिर आगे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर क्या है कि जिले में बीस हजार उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन बीस जुलाई को शुरू हुआ था। इकतीस जुलाई तक काम पूरा कर स्कूलवार रिजल्ट कंपाइल कर जैक को भेजना था, लेकिन पंद्रह दिन बीत जाने के बाद भी अब तक, ठीक है, अब तक क्या है, दस हजार से अधिक उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन बाकी है।
अभी भी दस हज़ार कॉपी का चेकिंग अभी बाकी है, मतलब दस हज़ार कॉपी का चेकिंग अभी तक पूरा नहीं हुआ है। फिर आगे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है कि मूल्यांकन में देरी होने के कारण रिजल्ट के प्रकाशन में भी देरी होनी तय है। मतलब देखिए अभी आप लोगों का कॉपी का चेकिंग नहीं हो रहा है, कंप्लीट नहीं हुआ है, इसके चलते रिजल्ट आने में लेट हो रहा है। बांग्ला, उड़िया हो, होम साइंस, हेल्थ आदि भाषाओं के शिक्षक न होने की वजह से इन विषयों की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन नहीं हो पा रहा है। देखिए इतने सारे जो सब्जेक्ट है आपका, बांग्ला है, उड़िया है, हो है, होम साइंस है, हेल्थ है, ये सब का अभी भी मतलब कॉपी का चेकिंग पूरा नहीं हुआ है, जिसके चलते अभी तक रिजल्ट का कोई मतलब यहाँ पर नामो निशान नहीं है। आगे क्या बोला जा रहा है कि अधिकतर केंद्राधीक्षकों ने पत्र लिखकर इन विषयों के लिए शिक्षक देने की मांग की है, लेकिन सरकारी प्लस टू स्कूलों में संबंधित विषयों के शिक्षक नहीं होने की वजह से विभाग मूल्यांकन के लिए शिक्षक नहीं दे पा रहा है। ठीक है, मतलब देखिए यहाँ पर लेटर लिखा जा रहा है कि टीचर दो, टीचर दो, लेकिन टीचर है ही नहीं तो टीचर देगा कहाँ से। इससे संबंधित विषयों का मूल्यांकन कार्य पूरी तरह रुक गया है और इसका जो मतलब अभी काम है, काम पूरी तरह से रुक गया है। और जैसे कि आप सबको पता भी होगा कि एडमिशन भी चालू हो गया है, ठीक है, रिजल्ट तो नहीं आया है लेकिन एक्चुअली में डमी एडमिशन है। क्या होगा देखिए, अभी तो आप लोगों का एडमिशन ले लिया जा रहा है, बहुत सारे बच्चों को लग रहा है सर मेरा तो एडमिशन हो गया, लेकिन किन्हीं बच्चों का अगर रिजल्ट में अगर मतलब फेल हो जाते हैं, कोई बच्चे मार्जिनल या फिर फेल हो जाते हैं, तो जैसे कि आगे क्लास में जो उनका एडमिशन हो रहा है वो एडमिशन कैंसिल कर दिया जाएगा और अभी वो जिस क्लास में है वही क्लास में रहेगा। तो कुछ इस प्रकार से भी यहाँ पर ये चीज़ हो रहा है। आगे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है कि चार भाषाओं के शिक्षक नहीं, लेकिन स्कूलों ने लिया दाखिला, एडमिशन भी हो गया है। यहाँ पर देख सकते हैं आगे क्या दिया गया है कि हेल्थ, बांग्ला, उड़िया हो भाषा की उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन में हो रही समस्या के लिए स्कूलों को जिम्मेदार माना जा रहा है। विभाग की ओर से स्पष्ट आदेश था कि जिन विषयों में शिक्षक नहीं है उनमें नामांकन नहीं लेना है। इसके बाद भी स्कूल ने इन विषयों को लेने की अनुमति बच्चों को दी, जिसकी वजह से यह समस्या सामने आ खड़ी हुई है। जो 10,000 उत्तर पुस्तिकाएं जांची जानी है उनमें 4,000 उत्तर पुस्तिकाएं इन विषय की है। आप लोग समझ सकते हैं, देख लीजिए कुछ इस प्रकार से फंडा है। और देखिए मैं भी आप लोगों को तैयारी कराऊंगा, आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। मेरा 17 तारीख से 25 तारीख तक मेरा परीक्षा है, थोड़ा मैं थोड़ा एग्जाम क्लियर कर ले रहा हूँ। अभी मैं थोड़ा घर में पढ़ाई कर रहा हूँ, इसलिए मैं आप लोगों के लिए वीडियो भी नहीं बना पा रहा हूँ। बस थोड़ा सा मेरा एग्जाम पार होने दीजिए, 17 से 25 तक मेरा एग्जाम है। एग्जाम इधर जैसे मेरा क्लियर हो जाता है मैं आप लोगों को हर एक चीज़ को पढ़ाऊंगा, बिल्कुल टेंशन आप लोगों को नहीं लेना है। और देखिए जो पुराना सिलेबस है अभी आप लोग उसी से पढ़ाई करिए, वही आपके लिए बेस्ट होगा। और अगर आप लोगों का रिक्वायरमेंट होता है तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, मैं उस पर वीडियो भी बना दूंगा। और देखिए आप लोगों के लिए और एक बड़ी अपडेट यहाँ पर सामने आ रही है, क्या है कि सरकारी स्कूलों के बच्चों का बदलेगा यूनिफॉर्म। देखिए यहाँ पर स्कूल का जो ड्रेस होने वाला है स्कूल का ड्रेस का जो कलर है इसको भी चेंज किया जा रहा है। अगर आप लोग कहीं एडमिशन कराना चाह रहे हैं और अगर आपको लगता है कि नहीं हमें अपना ड्रेस यानी कि अपना यूनिफॉर्म सिलवाना है या फिर खरीदना है, तो आप लोगों को किस कलर का लेना पड़ेगा इस चीज़ को आप लोग देख लीजिए। अभी अगर आप लोग ले लेते हैं तो आप लोग फंस सकते हैं, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पर क्या है आप लोगों का कलर, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो कि अपडेट में दिया गया है कि सरकारी स्कूल के बच्चों की पोशाक का रंग बदलेगा, इसके साथ ही सरकारी स्कूलों का रंग भी बदला जाएगा, ठीक है। फिर आगे क्या देख सकते हैं, शिक्षा विभाग की ओर से बरसात खत्म होने के बाद सितंबर से स्कूलों में रंग रोगन का काम शुरू कर दिया जाएगा। सरकारी स्कूलों का भवन जब सफ़ेद और हरे रंग का होगा, जबकि इसके पहले भवनों का रंग हल्का गुलाबी और पीला था। इधर जिले के नौ कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालयों के रंग में बदलाव नहीं किया जाएगा। शिक्षा परियोजना के डीपीओ अखिलेश कुमार सिंह ने कहा कि बरसात खत्म होते ही स्कूलों में रंग रोगन का काम शुरू कर दिया जाएगा। स्कूलों का रंग अब हरा होगा। वहीं सरकारी स्कूलों के भवनों के बाद बच्चों को मिलने वाली पोशाक भी हरी होगी। सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले कक्षा छः से बारहवीं तक के छात्रों का पैंट हरा तथा शर्ट सफ़ेद और हरा होगा। वहीं छात्राओं को मिलने वाली पोशाक में सलवार हरा तथा सूट सफ़ेद और हरा रंग का होगा। दुपट्टा भी हरा रंग का ही होगा और इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है। फिर आगे क्या है कि जबकि कक्षा एक से पाँच तक के छात्रों को नेवी ब्लू रंग की पैंट तथा गुलाबी रंग की शर्ट दी जाएगी। टाई का रंग भी नेवी ब्लू होगा। तो कुछ इस प्रकार से आप लोगों का ड्रेस का कलर होने वाला है। अभी आप लोग ड्रेस वगैरह मत खरीदिए, ठीक है। आप लोग पहले देख लीजिए क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। तो ये था आप लोगों का ड्रेस को लेकर एक अपडेट। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।